Hello everyone, welcome to IAS point. आज हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं आंदोलनकारी समूह के बारे में, ठीक है। तो अभी तक ये जो हमारा चैप्टर चल रहा है इसमें जन संघर्ष या आंदोलन के बारे में ही सारी बातें हम लोग समझ रहे हैं। सो काफ़ी सारी बातें हैं जो कि हम अच्छे तरीके से डिटेल से कवर कर चुके हैं। देन यदि बात करें आंदोलनकारी समूह, ठीक है, तो हमने पहले तो ऑर्गेनाइजेशन की बात की कि ऑर्गेनाइजेशन में कोई भी मतलब कि इसमें ऐसा रहता है कि ठीक है आप एक ऑर्गेनाइजेशन बना लोगे तो वहाँ पे वो लाइफ टाइम के लिए काम करेगा, ठीक है, वर्क करेगा और वहाँ किसी एक का सम या एक वर्ग समुदाय का फ़ायदा नहीं होता है, काफ़ी सारी लोगों का उसमें प्रॉफिट रहता है। लेकिन आंदोलन होता है कि या कि हम जन विरोध की बात करते हैं, जन संघर्ष की, जिसमें कि वो अपने लिए या एक समुदाय के लिए ही उनके करने से प्रॉफिट होगा। जैसे मैंने आपसे कल पूछा भी था कि जो किसान बैठे हैं अभी दिल्ली पे, वहाँ पे सब कुछ जाम किए हुए हैं, तो वो क्या कर रहे हैं, ठीक है, तो वो एक अपना आंदोलन प्रदर्शित कर रहे हैं, यानी कि वहाँ पे किसान आंदोलन चल रहा है, ठीक है, किसान संगठन नहीं है वो, वो क्या है, हमारा आंदोलन है। अब हम बात करते हैं तो इसके आगे यदि हम बात करें जो भी आंदोलनकारी समूह होते हैं, इसमें होता क्या है कि दबाव समूह के समान किसी आंदोलन में कई तरह के समूह शामिल होते हैं। अ, क्योंकि अभी हम यहाँ पे दबाव समूह भी समझ चुके हैं कि क्या होता है। जैसे कोई एक विशेष कारखाने के वर्कर हो गए या कि अ, कहीं के जो भी अ, महिलाएँ हो गई या कुछ और ऐसे जो भी मतलब एक पर्टिकुलर विशेष एरिया होना चाहिए या एक विशेष रीजन होना चाहिए, क्षेत्र होना चाहिए, उसे हम कह सकते हैं कि ये दबाव समूह है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि ऊपर कुछ उदाहरण दिए गए हैं जिससे इनकी एक साधारण विशेषता का संकेत मिलता है। अधिकतर आंदोलन किसी खास मुद्दे पर केंद्रित होते हैं, यानी कि जो ज़्यादातर आंदोलन होते हैं वो किसी एक खास मुद्दे पर यहाँ पे केंद्रित होते हैं, ठीक है। जैसे किसान का है, उनका क्या है कि जो भी आप कृषि बिल लाए हो, किसान ने सारी चीज़ें इकट्ठा करके नहीं बैठ गए वहाँ पे कि हमें आ, मतलब जो भी पहले से लेकर अभी तक आपने किया है सारे का न्याय हमें चाहिए। उन्होंने जो तीन कृषि बिल लाए गए हैं उनके लिए वो अपना जो भी प्रोटेक्ट कर रहे हैं, यहाँ पे आंदोलन कर रहे हैं और इसके अलावा वो और कोई मांग नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें यही बताया गया है कि आंदोलन जो होता है कुछ किसी खास मुद्दे पर वो केंद्रित होता है। ऐसे आंदोलन एक आ, सीमित या कि हम बात करें समय सीमा के भीतर किसी एक लक्ष्य को पाना चाहते हैं, यानी कि आ, किसान अभी तक बैठे हैं, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट को उसमें जबरन टांग अड़ानी पड़ी। क्यों अड़ानी पड़ी? क्योंकि वहाँ पे हम देख रहे थे कि किसान इतनी ठंड में बैठे हैं, हमारी गवर्नमेंट के द्वारा ना तो किसान ही मान रहे थे ना गवर्नमेंट ही मानने को तैयार थी, ठीक है। जो भी है आप यदि लाते हो, जनता के लिए सरकार बनाई गई है, ठीक है, तो गवर्नमेंट की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि जिस भी तरीके से हो, कई सारी वार्तालाप, हालांकि ऐसा नहीं हो कि गवर्नमेंट ने कुछ नहीं किया, कई सारी बैठकें हुई हैं, लेकिन उसका कोई एक मतलब यदि हम कह सके कि निर्णायक वहाँ पे कोई भी निष्कर्ष नहीं निकलता है, ठीक है। और जबरन अब सुप्रीम कोर्ट को अभी आ, कल परसों के ही ये घटना है कि सुप्रीम कोर्ट को ये कहना पड़ा है कि कृषि बिल अभी अब ये मान्य नहीं होगा, इसको रद्द नहीं किया गया है, ठीक है। थोड़ा इस वर्ड पे ध्यान दीजिएगा कि ये जो किसानों का जो बिल आया है, तीन बिल है, उनको रद्द नहीं किया गया है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अब हम कमेटी बिठाएंगे और वो जांच करेगी, ठीक है। जांच करने के बाद ही अब ये बिल लागू होगा या नहीं होगा उस पर सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला सुनाएगी। और आपको पता है कि आखिरी फैसला फिर सुप्रीम कोर्ट का ही होता है, जब सारी समस्याएं आ, मतलब इतनी ज़्यादा विकट हो जाती हैं कि उनको आ, सुलझाने में यानी कि किसी के बस की बात नहीं रह जाती, सो फाइनली सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन ही मान्य होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे भी कुछ ऐसे ही होने वाला है। और उसके बाद यदि हम बात करते हैं, कुछ आंदोलन ज़्यादा सार्वभौम प्रकृति के होते हैं और एक व्यापक लक्ष्य को बहुत बड़ी समयावधि में हासिल करना चाहते हैं। देन उसके बाद है कि नेपाल में उठे लोकतंत्र के आंदोलन का विशिष्ट उद्देश्य था राजा को अपने आदेशों को वापस लेने के लिए बाध्य करना, ठीक है। जो भी राजा ने पहले तो नेपाल में हमने देखा था कि लोकतांत्रिक सरकार थी और जो भी राजा था उसे नाम मात्र का बना दिया गया था कि ठीक है आप राजा रहोगे, लेकिन वहाँ पे सत्ता जो है वो किसके हाथों में आ गई थी, जो भी वहाँ के चुने हुए प्रतिनिधि थे, ठीक है। लेकिन बाद में क्या होता है कि दूसरे राजा आते हैं और वो क्या करते हैं कि फिर से अपना राजतंत्र चलाने की कोशिश करते हैं और फिर जनसंघर्ष होता है और उसके बाद फिर से वहाँ पे लोकतंत्र की स्थापना होती है। तो यहाँ पे क्या है कि मतलब राजा जो भी आदेश देता है उसको वापस लेने को बाध्य करना, और इन आदेशों के द्वारा राजा ने लोकतंत्र को समाप्त कर दिया था। भारत में नर्मदा बचाओ आंदोलन, यानी कि हमारे इंडिया में कई सारे आंदोलन, ऐसा नहीं है, टाइम टाइम पे होते रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आ, हम ठीक है अपने घर पे है, पढ़ रहे हैं तो हमें कुछ नहीं पता, हम शामिल नहीं हो रहे हैं, लेकिन पढ़ रहे हैं तो करंट अफेयर से अपडेट है यदि, तो हमें पता ये चीज़ें होनी चाहिए। तो इसमें क्या है, नर्मदा बचाओ आंदोलन होता है। उसके बाद हम बात करते हैं तो ऐसे आंदोलन का अच्छा उदाहरण है नर्मदा नदी पर बनाए जा रहे सरदार सरोवर बांध के कारण लोग विस्थापित हुए। यह आंदोलन इसी खास मुद्दे को लेकर शुरू हुआ, ठीक है, कि जब आप नर्मदा में जो सरदार सरोवर बांध बनाया गया है, ठीक है, तो ये जो डैम बनाया गया है यहाँ पे जो भी लोग थे, अब आपको प्लेस चाहिए डैम बनाने के लिए, तो यहाँ जो भी आसपास के निवासी थे उनको कहीं ना कहीं विस्थापित होना पड़ता है, ठीक है। तो वो एक जगह से दूसरी जगह पे जब जाएंगे तो वहाँ पे क्या होगा कि कोई भी हो अपना जहाँ पे भी वो रहते हैं, चाहे वो छोटा घर हो उनका, चाहे बड़ा घर हो, कोई भी नहीं छोड़ना चाहता है। लेकिन अब जब गवर्नमेंट के द्वारा स्कीम ला दी गई है, बनाना ही है, तो वहाँ पे आप साम दाम दंड भेद जिस भी तरीके से आप इसको छोड़ोगे उसी तरीके से वो रास्ता अपनाएंगे, ठीक है। और ये सारी चीज़ें हम लोग मतलब पहले पढ़ चुके हैं कि किस तरीके से जो भी आदिवासी थे, आदिवासियों के बारे में ही पढ़ रहे थे कि कैसे उनको हटाया जाता है, ठीक है। उनकी ज़मीन कुछ तो ठीक है मर्जी से दे देते हैं, बट कुछ जबरन छीन ली जाती है उनसे। तो उसके बाद अब आता है हमारा क्या होता है, लोग विस्थापित होते हैं और यह आंदोलन इसी खास मुद्दे को लेकर शुरू होता है और इसका उद्देश्य बांध को बनाने से रोकना था, ठीक है। यानी कि इस आंदोलन का मेन उद्देश्य क्या था कि बांध मत बनाओ आप। और उसके बाद हम बात करते हैं तो यहाँ पे क्या होता है कि धीरे-धीरे इस आंदोलन ने और इसने सभी बड़े बांधों और विकास के उस मॉडल पर सवाल उठाए जिसमें बड़े बांधों को अनिवार्य साबित किया जाता है। ऐसे आंदोलन में मतलब जो भी ऐसे आंदोलन होते हैं उनमें नेतृत्व तो बड़ा स्पष्ट होता है और उनका संगठन भी होता है, लेकिन ऐसे आंदोलन बहुत थोड़े समय तक ही सक्रिय रह पाते हैं। देन उसके बाद हम बात करें, क्योंकि गवर्नमेंट है, स्कीम ला दी है यदि, तो उसको बनाना ही पड़ेगा। जैसे अभी यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का भी फिर एक आया हुआ था मामला, जो सेंट्रल विस्टा बन रहा है, ठीक है, जो सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट आया है, जिसमें आपको पता होगा कि संसद भवन, राष्ट्रपति भवन, इन सबको मतलब इनका पुनर्निर्माण किया जा रहा है। यहाँ पे क्या हो रहा है, जब इनका पुनर्निर्माण किया जा रहा है तो आपसे भी सवाल बन सकता है कि जब हमारा देश ही नहीं पूरी दुनिया आज वैश्विक महामारी से जूझ रही है, ठीक है, यहाँ पे इकोनॉमिक में हमारे कितना बड़ा इफेक्ट पड़ा है और इस टाइम पे क्योंकि एक बहुत बड़ा लार्ज अमाउंट यहाँ पे जाने वाला है, ठीक है, जो सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट है उसमें काफ़ी बड़ा अमाउंट खर्च होने वाला है, इसमें कोई शक नहीं है। तो क्या इस स्थिति में कि जहाँ की लोगों को स्वास्थ्य चाहिए, बेल हेल्थ चाहिए, उनको अच्छी तरीके से एजुकेशन चाहिए, सारा ढप्पो पड़ा हुआ है, वहाँ पे ये सेंट्रल विस्टा का जो भी पुनर्निर्माण हो रहा है, क्या वो इम्पोर्टेंट है? ठीक है, तो सुप्रीम कोर्ट ने इसमें ऑर्डर दिया है या अपनी जो भी घोषणा की है, सुनाई है अपनी, कि वहाँ पे क्या करना है, ये प्रोजेक्ट है एक, ठीक है, थोड़ा बात को समझिएगा कि ये एक परियोजना है जिसे सरकार के द्वारा लाई गई एक परियोजना है। हाँ, हम मानते हैं कि महामारी के कारण क्या हो रहा है कि इकोनॉमी का एक लार्ज अमाउंट खर्च हो रहा है, लेकिन प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट पे रोक लगाना सही नहीं है, क्योंकि ऐसे में फिर लोकतांत्रिक सरकार का कहीं ना कहीं हम हनन कर रहे हैं, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये अपना मत दे दिया कि इस वजह से हम इस पे रोक नहीं लगा सकते, क्योंकि कई सारे लोग वहाँ पे भी अपनी केस फाइल किए थे कि आप यहाँ पे ऐसी स्थितियाँ चल रही है, आप ऐसा करवा रहे हो। तो सुप्रीम कोर्ट ने अपना ऑर्डर दिया कि यहाँ पे ये प्रोजेक्ट है और प्रोजेक्ट को हम बंद नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो अब इसमें सरदार सरोवर जो डैम बनाया गया था वो भी एक प्रोजेक्ट के तहत ही था, और जब प्रोजेक्ट के तहत था तो वहाँ पे अब ठीक है जल्दी जल्दी ही सारा काम हो गया, इसलिए ये आंदोलन भी ज़्यादा दिन तक नहीं चल पाते हैं। और उसके बाद क्या होता है कि किसी एक मुद्दे पर आधारित ऐसे आंदोलन के बरक्स उन आंदोलनों को रखा जा सकता है जो लंबे समय तक चलते हैं और जिसमें एक से ज़्यादा मुद्दे होते हैं। पर्यावरण के आंदोलन तथा महिला आंदोलन ठेठ ऐसे ही आंदोलनों की मिसाल है, ठीक है। तो यहाँ पे अभी समझिए आप कि किसान आंदोलन कर रहे हैं, ठीक है, कितने समय तक करेंगे? अभी सुप्रीम कोर्ट ने आर्डर दे दिया कि आपका है, वो सब अपने अपने घर जाएंगे, क्योंकि कमेटी बिठाएगी, वहाँ पे जांच पड़ताल होगी, तो अब कहीं ना कहीं उनको घर जाना पड़ेगा। आपने एक दो महीने कर लिया, सुफिशिएंट है, ठीक है, उसके बाद तो आपको अब जाना ही पड़ेगा। लेकिन जहाँ पे कई सारी समस्याएं उभर के आ जाती हैं और कई सारी समस्याओं के लिए लोग इकट्ठा होते हैं आंदोलन करने के लिए, वहाँ पे प्रॉब्लम आती है, ठीक है, वहाँ पे वो काफ़ी लंबा खिंच जाता है। जैसे महिलाओं के लिए हो गया तो ये आंदोलन जो महिला आंदोलन होता है या पर्यावरण आंदोलन होता है, इनमें काफ़ी थोड़ा सा टाइम लग जाता है। और उसके बाद क्या होता है कि ऐसे आंदोलनों के नियंत्रण अथवा दिशा निर्देश के लिए कोई एक संगठन नहीं होता, यानी पर्टिकुलर कोई भी एक ऑर्गेनाइजेशन नहीं होता है। पर्यावरण आंदोलन के अंतर्गत अनेक संगठन तथा खास खास मुद्दे पर आधारित आंदोलन शामिल हैं। इनके सबके संगठन अलग अलग हैं, ठीक है। अब देखते हैं कैसे हैं इनके सबके जो भी संगठन है वो कैसे अलग अलग हैं। तो यहाँ पे ये सारे चीज़ तो अपना आंदोलन वगैरह कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद अब यहाँ पे बात करते हैं नेतृत्व भी अलहदा है और नीतिगत मामलों पर अक्सर उनकी राजों भी। अब यदि आगे हम बात करते हैं तो क्या होता है कि इसके बावजूद एक व्यापक उद्देश्य के ये साझेदार हैं और इनका दृष्टिकोण एक जैसा है, इसी वजह से इन्हें एक आंदोलन यानी कि पर्यावरण आंदोलन का नाम दिया जाता है। और कभी-कभी ऐसे व्यापक आंदोलन का एक ढीला ढाला सा क्या होता है, सर्वसमावेशी संगठन होता है, ठीक है। यानी कि क्या होता है, सर्वसमावेशी संगठन। और उसके बाद हम बात करते हैं कि मिसाल है, और मिसाल के लिए क्या होता है, National Alliance for People's Movement यानी कि NAPM, ऐसा ही संगठनों का संगठन है। तो इसको NAPM या इसका इसके बारे में आज आपको सारी डिटेल्स लिखनी है, ठीक है। और लिखने के बाद फिर थोड़ा सा इसको मुझे बताइएगा, इसके बारे में दो चार शब्द आप बताइएगा क्या कैसे है, इसका मेन वर्क क्या है, कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है। बस इतना इतना बता दीजिएगा आप कि NAPM जो है वो किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है, ठीक है। और इसके बारे में आप थोड़ा सा चेक करके गूगल से सर्च करके और अपने नोट्स में लिख लीजिएगा तो बेटर होगा, क्योंकि मैं आपको कई बार बता चुकी हूँ कि ये हमारे लिए पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। जितने भी ऑर्गेनाइजेशन है, जितने भी इंटरनेशनल हो चाहे नेशनल हो, कुछ भी हो, वो चीज़ें हमारे लिए कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। और थोड़ा नहीं बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अभी से आप किए रहेंगे बेटर रहेगा। कुछ भी छोड़ के मत रखिए, आप UPSC कर रहे हो, कोई अदर एग्जाम नहीं कर रहे हो, कल कर लेंगे, कल पे मत छोड़िए, जो करना आज ही करना है, अभी करना, आज भी नहीं करना, अभी करना, ठीक है। हम अभी कर रहे हैं, अभी हमारे सामने यदि बोली भी आ रहा है तो हमें बिल्कुल भी आलस्य नहीं करना, मैप उठाना है और मैप में बोलीविया या गूगल पे सर्च करके हमारे पास सारी चीज़ें खुली होनी चाहिए जब हम पढ़ने बैठे, ठीक है।
मैप देखना है, मैप में नहीं मिल रहा गूगल पे सर्च मारो, जहाँ भी मिले आपको वहाँ से आप उसको दो चार चीज़ें जो भी अच्छी अच्छी है उसकी नोट करो, ठीक है, और वहीं पे उसको ख़त्म करो। क्योंकि यदि हमने आज पे छोड़ दिया तो आज पे टाइम चला गया, ठीक है, कल कर लेंगे, कल नहीं परसों कर लेंगे, वो चीज़ें हमारी छूटती जाती है और जब छूटती जाती है तो काफ़ी हमें आ, मुश्किल हो जाती है। इसलिए जो करना हमें आज करना, अभी करना। अभी आप सुन रहे हो, वीडियो देखने के बाद आप क्या करोगे, एन ए पी एम इसके बारे में सारी चीज़ें आप इकट्ठी करोगे, बट मुझे बताना जो कमेंट बॉक्स में कि किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत ये आता है, और आ, बाकी आप अपने में लिख लीजिएगा नोट्स में, ठीक है। तो इसका जो फुल फॉर्म है यहाँ पे लिखा भी हुआ है, national alliance for people's movement है, और ऐसा ही संग मतलब कि ऐसा ही संगठनों का संगठन है। देन उसके बाद क्या होता है, विभिन्न मुद्दों पर संघर्ष कर रहे अनेक आंदोलनकारी समूह इस संगठन के घटक हैं। यह संगठन अपने देश में अनेक जनांदोलनों की गतिविधियों में तालमेल बैठाने का काम करता है। अब यहाँ पे थोड़ा सा आप मैं बता रही हूँ, नोट कर लीजिए, जो एन ए पी एम है, ठीक है, ये क्या करता है कि जन आंदोलन जो भी आंदोलन हो रहे हैं उनकी, और एक किसी एक जगह का नहीं, कई सारी कंट्रियों का ये पूरा करता है, अपना देखता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जन आंदोलन की गतिविधियों का तालमेल बैठाने का काम करता है। थोड़ा सा यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा, कई सारी कंट्रियाँ यहाँ पे नहीं आएंगी, ठीक है, थोड़ा एक लॉजिक लगाइएगा आप, नेशनल लिखा हुआ, इंटरनेशनल नहीं है, ठीक है, और जब नेशनल है तो राष्ट्र का है। थोड़ा सा इस बात पे आप लोगों, मेरा भी अभी माइंड गया, तो इस पे थोड़ा सा आप सतर्क रहिएगा, ये नेशनल है, सो कई सारी कंट्रियां नहीं है, अपने यहाँ का ही है। तो इसमें ये चीज़ें होगी कि जो भी आंदोलन वगैरह हो रहे हैं उनमें तालमेल बिठाने का ये काम करता है, हमारे राष्ट्र का ही ऑर्गेनाइजेशन है ये, ठीक है। जहाँ इंटरनेशनल होता है या यूएन का होता है, यूएन होता है ना जो हर यूएनएससीएफ ऐसे कुछ आते हैं, तो वहाँ पे हम इंटरनेशनल की बात करेंगे, कई सारी कंट्रियाँ इसमें शामिल होती हैं, लेकिन नेशनल पे नहीं होती हैं, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं दबाव समूह और आंदोलन राजनीति पर कैसे असर डालते हैं। दबाव समूह और आंदोलन राजनीति पर कई तरह से असर डालते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, कैसे कैसे असर डालते हैं, तो जब जो हमारी राजनीति होती है तो इनसे क्या हमारी राजनीति पर असर पड़ता है या नहीं पड़ता, ऑब्वियस से पड़ेगा ही यार। इसमें देखते हैं कैसे कैसे पड़ता है। होता है कि दबाव समूह और आंदोलन अपने लक्ष्य तथा गतिविधियों के लिए जनता का समर्थन और सहानुभूति हासिल करने की कोशिश करते हैं। इसके लिए सूचना अभियान चलाना, बैठक आयोजित करना अथवा फर्जी सॉरी अर्जी दायर करने जैसे तरीकों का सहारा लिया जाता है। ऐसे अधिकतर समूह मीडिया को प्रभावित करने की कोशिश करते हैं ताकि उनके आ, मामलों पर मीडिया ज़्यादा ध्यान दे, ठीक है। हालांकि मीडिया को मसाला मिलता रहता है और मीडिया भी <laughs> मिर्च मसाला लगा के बढ़िया खासा बताती है। जो भी है, आप देखते हो क्या कैसे कैसे वर्ड मतलब बना लेती है, लॉजिक की गजब का रहता है, ठीक है। तो मीडिया भी अब हमारी, यदि हम देखते हैं जो कि लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहा जाता है।
रियल में जो दिखाना चाहिए वो तो कभी दिखा ही नहीं पाते। अ, अभी हाल फिलहाल में ही आया था कि अ, मतलब जो सैनिक बल है ना काफ़ी डिप्रेशन में जा रहे हैं वो, तो यहाँ पे मीडिया नहीं दिखाएगी, कोई भी नहीं बताता हमें, ठीक है, कि कुछ ऐसा भी हमारे देश में चल रहा है, देश की सेना है वो क्यों डिप्रेशन में लगातार जाती है। तो ये सारी चीज़ें मीडिया में हमें देखने को नहीं मिलती है। बस वही हिंदू मुस्लिम ना, इधर का उधर उधर का उधर, पाकिस्तान का गान गाएंगे, इसका गान गा, गाएंगे, लेकिन जो भी हो रहा है अंदर वो कहीं ना कहीं नहीं बताते हैं। और बताएंगे तो ऑब्वियस है कि फिर आ, सरकार है और जिसकी सत्ता है उसकी तो उनको बुराई करना बिल्कुल भी लाजमी नहीं होता है, ठीक है। चाहे हम भले ही जब इसका भी रैंक आता है, आ, इसकी भी जो भी इंडेक्स निकाला जाता है कि मीडिया का कितना है, कितनी ज़्यादा स्वतंत्र है, तो यहाँ पे देखोगे कि हमारा जो कंडीशन है काफ़ी, मुझे लगता है पाकिस्तान से भी कहीं ना नीचे हो, ठीक है। तो इसको भी थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा, हालांकि मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है, मैं भी अभी चेक करूँगी पढ़ाने के बाद। सो इसमें क्या होता है, ऐसे समूह अक्सर हड़ताल और सरकारी कामकाज में बाधा पहुंचाने जैसे उपायों का आ, क्या करते हैं, ये मीडिया के द्वारा ही पत्र छापे गए हैं, आ, सहारा लेते हैं। मजदूर संगठन, कर्मचारी संघ तथा अधिकतर आंदोलनकारी समूह अक्सर ऐसी स्थितियों या युक्तियों का इस्तेमाल करते हैं कि सरकार की मांगों की तरफ ध्यान देने के लिए बाध्य हो, ठीक है। यानी कि जब सरकार है वो क्या करे, मांगों की तरफ ध्यान देने के लिए बाध्य हो। और तीसरा आता है इसमें कि व्यवसाय समूह अक्सर पेशेवर लॉबिस्ट नियुक्त करते हैं अथवा महंगे विज्ञापनों को प्रायोजित करते हैं। दबाव समूह अथवा आंदोलनकारी समूह के कुछ व्यक्ति सरकार को सलाह देने वाली समितियों और आधिकारिक निकायों में शिरकत या शिरकत कर सकते हैं। और उसके बाद हमारा आता है, हालांकि क्या होता है कि दबाव समूह और आंदोलन दलीय राजनीति में सीधे भाग नहीं लेते, लेकिन वे राजनीतिक दलों पर असर डालना चाहते हैं। अधिकतर आंदोलन किसी राजनीतिक दल से संबद्ध नहीं होते, लेकिन उनका एक राजनीतिक पक्ष होता है। अब यहाँ पे जो भी किसान आंदोलन चल रहा है तो बहुत अच्छा एग्जाम्पल हम पढ़ रहे हैं, सारी चीज़ें हमारे इर्द गिर्द ही घूम रही हैं, ठीक है। तो किताब से मैंने बताया ना, बस हमारी एक समझ डेवलप करनी है और किताब से पढ़ने के बाद हमारे माइंड में क्लिक करना चाहिए कि हाँ बेटा यहाँ पे ये हो रहा है, यही है हमारे काम का, ठीक है। ये तो किताब पे जो लिखा वो तो ठीक है समझने के लिए है, बाकी काम में यही देने वाला है। तो जो किसान आंदोलन हो रहा, अब न्यूज पे देखते हो कि विपक्षी मतलब बीजेपी वाले अपना पक्ष रख रहे हैं, डायरेक्ट उसमें शामिल नहीं है। आप थोड़ा इस पे गौर कीजिएगा, डायरेक्ट किसी भी पार्टी के लीडर शामिल नहीं है। वो अलग बात है, कभी केजरीवाल बैठ जाते हैं, कभी प्रियंका जी बैठ जाती हैं, तो वो कहीं कहीं अलग बात है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे वो इनडायरेक्ट रूप से हो सकता है कि उनका एक बहुत बड़ा हाथ हो इस आंदोलन में, क्योंकि आंदोलन पूरे किसान के लिए जो कृषि बिल आया है, तो यहाँ पे सोचने वाली बात है।
ठीक है, जो सरकार कर रही है उससे तो खैर मैं भी आ, मतलब पूर्ण रूप से, हालांकि हम UPSC के एस्पिरेंट हैं तो सहमत तो सरकार के पक्ष में ही हमें होना पड़ता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे कि आप बोल रहे हो कि मतलब वो आप अदर स्टेट में भी जा सकते हो, तो यार जितने का <laughs> उसका मतलब बिकेगा नहीं, दो बोरी लेके अनाज वो अदर स्टेट में जाएगा तो उससे ज़्यादा तो उसका किराया लग जाएगा और टाइम वेस्ट होगा वो अलग से, ठीक है। तो कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें हैं जो कि अभी आ, सही नहीं है, आ, तो वो ठीक है, आंदोलन कर रहे हैं, उनका हक है, करना चाहिए। लेकिन यहाँ पे राजनीतिक दबाव की यदि हम बात करें, आपको भी सुनने में आया होगा, हमें भी सुनने में आया, सबको सुनने में आता है कि कहीं ना कहीं विपक्षी पार्टी का ये सपोर्ट पा रहे हैं या कुछ ऐसा वो करवा रहे हैं, जबरन करवा रहे हैं, ऐसा वैसा कुछ आ, मतलब बोलने या सुनने में आता रहता है, ठीक है। आ, क्योंकि मैं किसी एक पर्टिकुलर पार्टी का नाम नहीं लूँगी कि कौन करवा रहा, कौन कर रहा है, कौन नहीं। किसान का हक है, वो अपने हक के लिए लड़ रहे हैं, लेकिन हमें सुनने को मिलता है कि इसके द्वारा करवाया जा रहा है, जबकि डायरेक्ट रूप से वो शामिल नहीं है, ठीक है। थोड़ा इसको समझिएगा। और उसके बाद हम बात करते हैं, यहाँ पे एक और होमवर्क है आपके लिए। थोड़ा अब आपका जो काम है, यदि मतलब दो तीन होमवर्क हो जाएंगे तो मुझे लगता है बेटर होगा, क्योंकि आपकी कैपेसिटी अब पढ़ने की जो है बढ़ गई होगी, जहाँ तक मुझे लग रहा है, ठीक है। तो और बढ़ी नहीं तो कम से कम दस बारह घंटे यार अपने आप को दीजिए, यदि सच में रियल में निकालना, वरना टाइम ख़राब मत कीजिए। यहाँ पे आपको बताना है एम एस पी जो है, ठीक है, एम एस पी आपको पता है, एम एस पी के बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। और मुझे सिर्फ इतना बताना है कि कितने क्रॉप्स के लिए, यानी कितनी फसल के लिए एम एस पी दी जाती है, ठीक है। मैं आपको ऑप्शन भी दे ये दे रही हूँ, यहाँ पे होगा ट्वेंटी, नाइनटीन, ट्वेंटी थ्री या कि थर्टी, ठीक है। ये आपका ए बी सी डी, मतलब चार ऑप्शन है। आपको बताना है कि जो एम एस पी है ये कितने फसलों के लिए दिया जा रहा है, ठीक है। तो आप इसको थोड़ा सा जहाँ से भी मिले आपको, यदि आप डेली करंट अफेयर पढ़ते होंगे, डेली आता है ये, तो वहाँ से भी मिल जाएगा, और नहीं पढ़ते होंगे तो पढ़ना पड़ेगा। जब मैं डेली पूछूंगी मजबूरन आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको आपको बताइएगा कि कितने क्रॉप्स पे एम एस पी दी जाती है। इसमें ऑप्शन है ट्वेंटी है, नाइनटीन है, ट्वेंटी थ्री है, थर्टी है, ठीक है। और उसके बाद अब हम यहाँ पे आते हैं, अपने में फिर आते हैं। होता क्या है कि अधिकतर आंदोलन किसी राजनीतिक दल से संबद्ध नहीं होते, लेकिन उनका एक राजनीतिक पक्ष होता है। आंदोलनों की राजनीतिक विचारधारा होती है और बड़े मुद्दों पर उनका राजनीतिक पक्ष होता है, ठीक है। किसान आंदोलन से बहुत अच्छे से आप समझ सकते हो। और राजनीतिक दल और दबाव समूह के बीच का रिश्ता कई रूप धारण कर सकता है, जिसमें कुछ प्रत्यक्ष होते हैं तो कुछ अप्रत्यक्ष होते हैं।
अब यहाँ पे भैया कुछ ऐसे भी होंगे आप में से कि जो बोलेंगे आपको किसान आंदोलन से क्या प्रॉब्लम है, यार मुझे प्रॉब्लम नहीं है, आ, वो जो कर रहे हैं मैं बता तो रही हूँ, अपने हक के लिए कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। बस किसी ना किसी के मुंह से, विपक्षी हो या पक्ष के हो, सुनने में आता है कि विपक्ष वाले ऐसा करवा रहे हैं। बस मैं यहाँ पे ये समझाना चाह रही हूँ और इसमें लिखा भी है, मैं कोई मेरे वर्ड ये नहीं है, ये मान के चलेगा मैं नहीं बोल रही, मेरी खता नहीं है इसमें, ठीक है। यहाँ पे बुक पे लिखा है, वो मैं समझाने की आपको कोशिश कर रही हूँ कि डायरेक्ट नहीं बट इनडायरेक्ट रूप से कहीं ना कहीं इन्वॉल्व रहती है कोई ना कोई राजनीतिक पार्टियां, जो भी आंदोलन वगैरह होते हैं, चाहे वो सीएए का हुआ हो, चाहे वो जो भी जितने भी आंदोलन होते हैं उन सब में आप बिल्कुल सुनने में आता होगा, ठीक है। थोड़ा आप अवेयर रहिए, अपना माइंड खोलिए, अब आप बड़े हो चुके हैं, UPSC करने की सोच लिए ना, यानी कि एक उस पद पे आप बैठने जा रहे हैं जहाँ की आपको सब कुछ पता होना चाहिए। सो इसमें आप अपना माइंड जो है वो थोड़ा सा ओपन रखिएगा। उसके बाद आता है कि कुछ मामलों में दबाव समूह राजनीतिक दलों द्वारा ही बनाए गए हैं, अथवा यहाँ पे क्या होता है कि आ, मतलब उनका नेतृत्व राजनीतिक दल के नेता करते हैं। कुछ दबाव समूह राजनीतिक दल की एक शाखा के रूप में काम करते हैं। उदाहरण के लिए भारत के अधिकतर मजदूर संगठन और छात्र संगठन या तो बड़े राजनीतिक दलों द्वारा बनाए गए हैं अथवा उनकी संबद्धता राजनीतिक दलों से क्या होती है है। ऐसे दबाव समूहों के अधिकतर नेता अमूमन किसी न किसी राजनीतिक दल के कार्यकर्ता और नेता होते हैं। अब यहाँ पे डायरेक्ट ही इसने की ही बोल दिया, राइटर ने ही बोल दिया कि ऐसा कुछ होता है, ठीक है, कि जो भी दबाव समूह होते हैं उनमें कहीं ना कहीं डायरेक्ट रूप से भी वो इन्वॉल्व होते हैं और वही बनाते भी हैं। और उसके बाद है कि कभी-कभी क्या होता है कि आंदोलन राजनीतिक दल का रूप अख्तियार कर लेते हैं। उदाहरण के लिए विदेशी लोगों के विरुद्ध छात्रों ने असम आंदोलन चलाया और जब इस आंदोलन की समाप्ति हुई तो इस आंदोलन ने असम गण परिषद का रूप ले लिया। सन 1930 और 1940 के दशक में तमिलनाडु में समाज सुधार आंदोलन चले और डीएमके और एआईएडीएमके जैसी पार्टियों की जड़ें इन समाज सुधार आंदोलनों में ढूंढी जा सकती हैं। देन उसके बाद क्या होता है कि अधिकांश दबाव समूह और आंदोलन का राजनीतिक दलों से प्रत्यक्ष संबंध नहीं होता और दोनों परस्पर विरोधी पक्ष लेते हैं, फिर भी इनके बीच संवाद कायम रहता है और सुलह की बातचीत चलती रहती है। आंदोलनकारी आंदोलनों मतलब समूहों में क्या होता है कि जो भी आंदोलनकारी होते हैं तो समूहों ने नए नए मुद्दे उठाए और राजनीतिक दलों ने इन मुद्दों को आगे बढ़ाया। राजनीतिक दलों के अधिकतर नए नेता दबाव समूह अथवा आंदोलनकारी समूह में आते हैं। और यहाँ पे मैं बात करूँ यदि इनका मेन शामिल होने का मकसद भी क्या होता है, चलो ठीक है आपकी पार्टी बन गई, सब कुछ है, सत्ता पे आप नहीं आ रहे हो, थोड़ा सा अपनी सिंपैथी दिखाओगे लोगों के साथ कि बहुत मुश्किल समय में तो हमारे यही काम आते हैं, मतलब आप दिखाओगे ऐसा, ठीक है, शामिल हो रहे हो, किसी को भी आपने देखा सरकार ने ये कानून लाया, कहीं से भी थोड़ा सा फॉल्ट मिला उसमें, वहाँ पे आपने आ, मतलब लोगों की मदद करना शुरू कर दी। हालांकि हमारी फितरत नहीं है मदद करना, लेकिन हमें अपनी सत्ता पानी है, उसके लिए हमने मदद करनी शुरू कर दी। लोगों को लगेगा कि यार मतलब ये जो सत्ता में है वो कुछ नहीं कर रहा, लेकिन ये वाले बहुत अच्छे हैं, नेक्स्ट पंचवर्षीय आने तो इसको गिरा के इनको बैठाएंगे, ठीक है। जब वो बैठ जाते हैं तब उनकी औकात पता चलती है कि भैया ये थे क्या, रियल में ये थे क्या, ठीक है। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें होती हैं। उनका जो आने का मेन मकसद होता है कि आपका भला करना नहीं होता, वो अपने भले के लिए आते हैं। बट हो गया अपने भले में थोड़ा बहुत, अब आपका भला करेंगे तभी तो उनका होगा। कहीं ना कहीं हम लोग भी पावर से कह सकते हैं कि किसी का अधिकार हो ना हो, लेकिन एक वोट का हमारे पास अधिकार है और वो कोई नहीं छीन सकता। उस टाइम तो हम राजा हैं भैया, ठीक है। तो वहाँ पे <laughs> हमारे पास थोड़ा सा उस टाइम पे बहुत ज़्यादा गर्व आता है कि वाह यार, मतलब इतने बड़े बड़े लीडर आ रहे हैं हमसे वोट मांगने के लिए और हम वो भी नखरे दिखा रहे हैं, जिसको देना होगा देंगे। तो ऐसे कुछ होता है। और उसके बाद क्या है कि आ, क्या दबाव समूह और आंदोलन के प्रभाव सकारात्मक होते हैं। तो अब इसमें थोड़ा सा देख लेते हैं कि पॉजिटिव होते हैं या कि नहीं, क्योंकि निगेटिव निगेटिव पढ़ना अच्छा नहीं होता ना, फिर हम निगेटिव ही हो जाएंगे पूरे तरीके से। तो अब पॉजिटिव बातें भी कर लेते हैं थोड़ा सा। यहाँ पे क्या होता है, शुरुआती तौर पर आ, लग सकता है कि किसी एक ही तबके के हितों की नुमाइंदगी करने वाले दबाव समूह लोकतंत्र के लिए हितकर नहीं है। आ, लोकतंत्र में किसी एक तबके के, यहाँ पे क्या कि मतलब एक तबके का, कोई भी एक तबका नहीं बल्कि सबके हितों की रक्षा होनी चाहिए। यह भी लग सकता है कि ऐसे समूह जनता का इस्तेमाल तो करना चाहते हैं लेकिन जिम्मेदारी से बचना चाहते हैं। राजनीतिक दलों को चुनाव के समय जनता का सामना करना पड़ता है, लेकिन ये समूह जनता के प्रति जवाबदेह नहीं होते हैं, ठीक है। संभव है कि दबाव समूह और आंदोलनों को जनता से समर्थन अथवा धन ना मिले। कभी-कभी क्या होता है कि ऐसा भी हो सकता है कि दबाव समूहों को बहुत कम लोगों का समर्थन प्राप्त हो, लेकिन उनके पास धन ज़्यादा हो और इसके बूते अपने संकुचित एजेंडे पर वे सार्वजनिक बहस का रुख मोड़ने और मोड़ने में सफल हो जाएं। लेकिन थोड़ा संतुलित नज़रिया अपनाएं तो स्पष्ट होगा कि दबाव समूहों और आंदोलनों के कारण लोकतंत्र की जड़ें मजबूत होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी है इनकी जड़ें जो है मजबूत होती हैं। और यहाँ पे ये कोई नई बात नहीं, हम पहले भी पढ़ चुके हैं, हमारा विपक्ष स्ट्रांग होना चाहिए। पब्लिक यहाँ पे किसी भी लोकतांत्रिक देश को यदि जीवित रखना उसकी लोकतंत्रता को, तो पब्लिक को ना अवेयर रहना ही चाहिए। सरकार कोई कानून ला रही है, कुछ भी कर रही है, मान आंखें बंद करके नहीं मान लेना चाहिए।
अब यहाँ पे मैं जो भी किसान आंदोलन चल रहा है ना, उस पर अभी काफ़ी सारी बातें हुई। अब इसी पे एक बात और आती है, पॉजिटिव है, हालांकि है तो सारी बातें पॉजिटिव ही, वो अपने हक के लिए लड़ रहे हैं तो पॉजिटिव ही है भैया। हम यहाँ पे बैठे हैं, लेकिन यदि आप किसान के घर से आते हो तो आज वो ठंड में बैठ के कर रहे हैं, लेकिन वो बिल यदि उनके लिए नुकसानदायक है तो अभी से हमारे लिए भी होगा, ठीक है। और जो हमारे लिए होगा उनके इस संघर्ष से हम सबको प्रॉफिट होने वाला, अकेले उनको नहीं होगा, क्योंकि वो जो ये आंदोलन कर रहे हैं तो कुछ ही लोग कर रहे हैं, कुछ ही स्टेट के लोग उसमें शामिल हैं, लेकिन प्रॉफिट ऑल ओवर इंडिया के स्टेट को मिलने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे आ, सिर्फ ऐसा नहीं कि उनको ही मिलेगा, और ये बहुत ज़रूरी भी है। इससे हमारी लोकतंत्र की जो जड़ें होती है ना, काफ़ी मजबूत होती है। तानाशाह यहाँ नहीं आने देगा। यदि लोग मानने लगे ना कि जो बोल रहे हो चलो ठीक है, मोदी जी बहुत महान है, हम उन्हीं इनकी ही बात मानेंगे, चाहे ये हाँ कहें चाहे ना कहें, लेकिन नहीं, जो गलत है सो गलत है, और गलत है, गलत को गलत कहना हम यदि सीख गए तो फिर कभी तानाशाह की हमें यहाँ गुंजाइश नहीं होगी, क्योंकि हमारे अंदर वो क्वालिटी है। मोदी जी उस देश के लीडर है जहाँ के लोग ये कहना जानते हैं कि भाई आप ये काम गलत कर रहे हो, ये गलत है। हम ये हिम्मत रखते हैं कि हम कहेंगे ये गलत है। हर काम आप सही कह रहे हो, हम आपको बहुत प्यार करते हैं, बहुत चाहते हैं, अच्छे लीडर हो आप, लेकिन आप जो भी करो, ज़रूरी नहीं हर एक इंसान अच्छा करेगा। महात्मा गांधी जी से काफ़ी सारी गलतियाँ हुई होगी, वो भी एक नॉर्मल इंसान थे पहले ना, तो अब ऐसा तो है नहीं। कुछ लोगों के मुंह से आप सुनते होंगे कि गांधी ऐसे थे, वैसे थे, ये थे, वो थे, आ, कुछ तो कुछ ऐसे ही बोलते हैं गांधी ऐसा था, ठीक है, मतलब पता नहीं, ठीक है, उनका सोच है, नज़रिया है। तो अब ऐसे बोलते हैं, बहुत से हो सकता है कि आप लोगों में से कई लोग सुने होंगे कि कुछ ऐसी बातें बोली जाती हैं कि नेहरू ऐसे थे, गांधी ऐसे थे। तो वहाँ पे क्या है कि जब कोई अच्छा होता बुरा होता है, तो जब कोई बुरा है वो अच्छा भी होता है। हम नहीं कह सकते राहुल गांधी जी में बुराइयां ही बुराइयां हैं, उनमें भी काफ़ी सारी अच्छाइयाँ होंगी, ऐसा तो नहीं है कि सारी चीज़ें बुराइयां ही बुराइयां होंगी, ठीक है। या मोदी जी बहुत अच्छे हैं, हम ये भी नहीं कह सकते हैं। हमें एक लोकतांत्रिक कंट्री में रहना है तो अपने हक के लिए हमें बोलना ही पड़ेगा, और ये तभी बन पाएगा, ठीक है। और शासकों के ऊपर दबाव डालना लोकतंत्र में कोई अहितकर गतिविधि नहीं, बशर्ते इसका अवसर सबको प्राप्त हो। यहाँ पे देखिएगा, आप आपने देखा होगा सुप्रीम कोर्ट ने कुछ किसानों के विरोध नहीं कहा, सरकार को ही फटकार लगाई, लेकिन किसानों को नहीं कहा। क्यों? क्योंकि उनका हक था वो। सीएए हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने दो वकीलों को भेजा या दो जज को जो भी थे भेजा वहाँ पे, लेकिन उन्होंने ये नहीं कहा। यहाँ पे किसान के लिए भी काफ़ी सारी व्यवस्थाएं की गई थी कि आप क्या करोगे, ये आंदोलन मत करो, हमारे संविधान में लिखा गया हमारा हक है कि, और हमारे यदि मना कर दिया गया मत करो तो काहे का लोकतंत्र।
फिर तो लोकतंत्र है ही नहीं यहाँ पे। यहाँ पे किसी की हिम्मत नहीं, किसी की भी, चाहे वो विधायिका हो, कार्यपालिका, न्यायपालिका, कोई भी हमें मना करके दिखा दे कि भैया तुम आंदोलन मत करो, हमें गलत लग रहा हम करेंगे, जिसको जो करना वो कर लो, और हमारी बात तुम्हें मानना ही पड़ेगा। ऐसा भी नहीं कि तुमने हमने एक दिन किया छोड़ देंगे, जब तक बात मानोगे नहीं हम हटने वाले नहीं हैं। तो इससे उनका भी प्रॉफिट नहीं है, सबका हो रहा, ठीक है। और उसके बाद क्या होता है कि सरकारें अक्सर थोड़े से धनी और ताकतवर लोगों के अनुचित दबाव में आ जाती है। जनसाधारण के हित समूह तथा आंदोलन इस अनुचित दबाव के प्रतिकार में उपयोगी भूमिका निभाते हैं और आम नागरिक की ज़रूरतों पर सरोकार से क्या होता है कि सरकार को अवगत कराते हैं। वर्ग विशेषी हित समूह भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। जब विभिन्न समूह सक्रिय हो तो कोई एक समूह या समाज के ऊपर प्रभुत्व कायम नहीं कर पा या कर सकता है। यदि कोई एक समूह सरकार के ऊपर अपने हित में नीति बनाने के लिए दबाव डालता है तो दूसरा समूह इसके प्रतिकार में दबाव डालेगा कि नीतियाँ उस तरह से ना बनाई जाए। सरकार को मतलब सरकार को भी ऐसे में क्या होता है पता चलता रहता है कि समाज के विभिन्न तबके क्या चाहते हैं और इससे परस्पर विरोधी हितों के बीच सामंजस्य बैठाना तथा शक्ति संतुलन करना संभव होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, आंदोलन करना इम्पोर्टेंट है, बस इतना समझिए। अब हम, हम हमारा हक है, हम हक के लिए लड़ेंगे। हम किसी को बहुत प्यार करते हैं लेकिन वो हमारे साथ गलत कर रहा है तो हम उससे उतनी ही नफरत कर सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है। और हाँ, एक बात मुझे और आपको बतानी थी, ये चैप्टर तो हमारा फिनिश हो चुका है और इसमें जो आप मैं सिलेबस वहाँ पे आपको यदि मिला होगा, जो सिलेबस शेयर किया गया है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा, ठीक है। तो आपको क्या करना, जिस तरीके से उस सिलेबस में लिखा हुआ ना, लाइन करके बीच में लाइनिंग है और एक एक साइड हिंदी लिखा है, एक साइड इंग्लिश लिखा है, सेम उसी तरह से आप लिखिएगा, क्योंकि इंग्लिश से आप भागना नहीं है। आपको सिलेबस हिंदी और इंग्लिश थोड़ा लगेगा टाइम, दो तीन घंटे चार घंटे लगे लग जाने दीजिएगा, लेकिन हिंदी और इंग्लिश दोनों को ही लिखिएगा उस सिलेबस में, ठीक है। क्योंकि काफ़ी सारे वर्ड ऐसे होते हैं ना जो हमें इंग्लिश में ईजिली समझ में आ जाते हैं बट हिंदी में नहीं समझ पाते हैं हम, तो इसलिए अ, हमारे लिए ये काफ़ी प्रॉफिटेबल रहेगा। सो मेरा यही सजेशन है कि आप लोग उसको जो भी लिख लिए हैं अच्छी बात है, तो उसको अलग से पेज पे चाहे आप इंग्लिश लिख लो, लेकिन जो नहीं लिखे वो वही जैसे सिलेबस लिखा सेम उसी तरह आपको कॉपी कर लेना, ठीक है। कुछ ऐसे वगैरह के लिए लिखा है तो आप उसको ना लिखना, टाइम ख़राब मत करना, उसमें आप पढ़ लेना कि क्या-क्या चीज़ें हैं, कैसे करना है, तो वो पढ़ के भी आप समझ सकते हो।
बट जो भी चारों पेपर का और प्रीलिम्स का है और आपका जो भी ऑप्शनल हो, ऑप्शनल का भी आप डाउनलोड कर लीजिएगा। हालांकि ऑप्शनल का तो नहीं शेयर किया गया क्योंकि सबके ऑप्शनल का अलग-अलग होता है, ठीक है। तो आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा गूगल से और वहाँ से अच्छे से पूरा उसको भी लिख लीजिएगा, तभी हमारी पढ़ाई का कुछ मतलब निकलेगा। और हिंदी इंग्लिश प्लीज़ दोनों में करिएगा, हिंदी बस में मत करिएगा, ठीक है। ना तो हमें हिंदू बनना ना अंग्रेज़ बनना है, हमें UPSC क्रैक करना है। सो वो जो जो चाहता है यार हमें करना पड़ेगा। हम ये नहीं कह सकते बड़े हम हिंदी मीडियम वाले आए हैं, इंग्लिश को तो देखेंगे भी नहीं, लेकिन क्या करें, मजबूरी हमारी देखनी पड़ेगी, इसलिए आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। So all the best.